नमस्तार, मेरा नाम डॉक्टर रवी सिंग है और मैं पिछले 20 सालों से क्लासका लोमेपैथी के रवारा प्रैक्टिस कर रहा हूँ आज मैं आपके सामने एक केस लेकर आया हूँ और यह एक क्रानिक केस है, पुराना केस है और यह महिला पिछले 2002 से एक डिजीज से सफर कर रही थी और इस बीमारी का नाम होता है क्रानिक अर्टिकेरिया अर्टिकेरिया जिसे हम पित्ती उछलना भी कहते हैं एक इम्म्यून मेडियेटेड मेकेनिसम है अपने बाडी में प्रत्रोदक छमता के दराया रोग आता है ऐसी चीजें जिससे आपको इलर्जन्स या जिससे आपको इलर्जिक नहीं होना चाहिए उन चीजों के प्रती आपको आपकी बाडी रियक्ट करने लगती है जब आप डर्मेटोलोजिस्ट के पास जाते हैं तो डर्मेटोलोजिस्ट आपको एक इलर्जी टेस्ट की सलाह देते हैं जहां पर करीब 140-150 तरह के इलर्जन्स कुछ खिला के कुछ इसकिन पर लगा के कुछ इंजट करके आपको टेस्ट किया जाते हैं और उसमें से करी 15-20 चीज़ें ऐसे निकलते हैं जिनसे आपको इलर्ची होती है जैसे माल कि हाउर डस्ट हो गया, कुछ फूड कार्ट के इस हो गया और डाक्टर्स कहते हैं कि आपको इनको अवाइड करना है इवें कुछ पेशेंट्स ऐसे होते हैं जिनको धूप से अवाइड करना है अब इस ग्रह पर रहते हुए तो बड़ा मुश्किल काम है तो एलर्जेंस को भगाने के बज़ाए, एलर्जेंस को दूर हटाने के बज़ाए पहुमेपैति एक ऐसे चिकिस्सा पद्धती हैं जहां पर हम आपके रोग के प्रकेती और रोग के लक्षों के आउसाल इलाज करते हैं और जिन चीजों से आपको इलर्जेंस या जो ज़्यादा इलर्जी हो गए हैं उन चीजों से आपको इलर्जी नहीं होगी 2002 का केस जो मेरे पास 2011 में आया था करीब इंडेर दो साम उनका इलाज चला मेरे पूरानी मारती प्रम के इलर्जी में उसका इलाज बंद हो गया अभी फरवरी 2020 में मेरे पास फिर आई और इस सेमें इनकी हज़त बहुत खराब थी क्योंकि इनको बहुत ज़्यादा एर्ट बिबारी के खिलावा इनको एक और बिबारी थी जिस बिमारी का नाम होता है वरीकोस वरीन अपने बिर गया सिस्टम में एक बिमारी जो अपने पैरों मेरे जो वेंज होती है उसके वेल yeah ब्लड राऊ है वापस लग पारव टा है जिन व्यकतियों में ज़्यादा दर तक खाड़े राने का काम होता है या हाउस्वाइश में पॉर्टर सॐस्बूर्स में आसे व्यकति जो बहुत देख खाड़े रहते हैं. वेरिकोस वेन होने की संभावना जाना होती है। इनका वेरिकोस वेन में भी बहुत बढ़ी हालाब हुआ। मैं यह नहीं कहा था कि 100% ठीक हो गया। लेकिन जो यह वेरिकोस वेन के वज़़ा से जो उनको पेन वगरा हुआ होता हुता हुआ था देखे वेले साथ यह केस, धन्यवाद में। अच्छा यह अर्टिकरिया हा था भी हो रहा है। ने कहीं नहीं हो रहा है। और कहीं भी नहीं। दर्द होता है, तेज दर्द होने रहता है कभी कभी जैसे बहुत देर पर पैर लटका के बैठ गया है। कभ यह डाइगोसा के वरिकोस वेन है यह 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 तो जब आपको दिखा रहते उसी टाइम हो आपने भी तब इतना नहीं था से यह दो वेन्स ऐसे करके जरूता है। अर्टिक एरिया में आपके जो उसमें तो अभी रात में तो बहुत भेंकर हो जाता है। अब शुरू होगा थोड़ी दिर बाद से अपने जो नौ तारीक को बताया था सुनता तो अब अराम बल गया। दिन में अराम है। किसी किसी दिन, दिन में यह होटो बहुत जादा लटक जा रहा है। दिन में हमें बहुत अराम रहता है। अभी मुझे कुछ भी नहीं है। थोड़ी दिर बाद मताद नौ बजते बजते फिर यहां से स्टाट होगा। यहां होने लगेगा। फिर इचिंग शुरू होगी। सब गाव हो जा रहा है। बहुत दिक्कत हो रही है। रात भर फिर बहुत बहुत बचैनी। फिर भी 11 वजे तक फिर भी रहत है। मुझे हलकी सी नीद आ जाती है। बारह शाड़े बारह में अपने नीद खुलेगी। फिर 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 चार पांच बजे तक कब मुझे वापस थोड़ा राम मिलेगा। अच्छा। और फिर वह खुजलाते हैं खुजलाते हैं गरम हो जा रहा एकदम से। तो होता ही उसमें बचैनी होता है। बैठे बैठे फिस सुबह हो जाती फिर थुड़ी गार्गंटे नीद आती है ये प्रॉब्रम और पेट साफ हो रहा है पेट में साफ है इसमें पेन नहीं है भी दबाने पे तो टैच करने पे ही उस पॉइंट पे दर्द होता तो बहुत तेज ये अराम है बताईयो नमस्ते तो किया क्या फाइद आगा गां का दो प्रालेम जो में था इन आपको असकिकरिया तो आप का बाइद हो घ्यातक अ के शिए दो नहींगा आप की के अशुभारी जो हो रहा है दी ई यह प्राद में फिर हो जा रहा है तो वरात वाला भी अप चलागा ना? मुझे वहात अराम हो गया है कभी कभार थिशले महीने दो वर्तावस के बात नहीं हुआ है और वरिकोस वेन का कैसा है अपका जो पेन वगरा होता है? वरिकोस वेन में पेन नहीं है यह अभी प्रॉमिन तो वैसे ही है उसमें ब्लॉड भी दिखाई जेता है मगर पेन भी नहीं है और गरम भी नहीं रहता है अर्टिकुरिया जो सबसे में प्रॉबल था अभी में प्रॉबल था वो मेना 100% क्यूर है महत इची रहता महत इची रहता मेरे पात एक पेशेंट आया था अंतर लो था अभी मैं आप अपशना वुसका मेरे कितने हजार टेलेट चीजिन खा चुगा है मेरे हजार हो तो मेरी भी हम 2002 से खा रहा है 2002 से चीजिन पर हम पिछली बार हम एक महीने में लास्ट ययर आपके पास आये हम एक एक दिन में चार-चार खा जा रहे थे, कुछ अजर नहीं हो रहा था, अब, तभी तो हम आपके पास आये थे और जब से हमाल पास आई तो अप्छे परगाट के रहे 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 हैं लेने की जुरूत नहीं पड़ी थी बस वही 17th Feb. को हम आये हैं, 19th को हमें शादी में जाना था, जौनपुर गया है, वहाँ मुझे दिक्कत हुई थी, एक खाय ते कुछ असर असर नहीं हो, अपने आप शान्त हो गया फिर रागबर में और चक्कर का प्रालम कैसा अपका? वह सब तो पहली ठीक हो गया था वहाँ में बीच में मुझे पें हुआ था, दो महीना पहले बताय था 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 खड़ी थी गया हां कुछ काम किये थे किचन में अब दर्थ नहीं है प्रोलांग इस्टेंडिंग एवाइड कीजए वह तो आप हमको पहली बादी बोले थे लेकिन कुछ काम होता है न करना ही पढ़ता है यह हो जाता है वाकी दर्थ रही है पर वो काला पन भी नहीं गया है दर्थ नहीं पूलें आपको इस क्लिन से इलाज जेने के आवाशकता है तो यहां आ सकते हैं दिखा सकते हैं और अनलाइन ट्रीट्मेंट लेने के लिए वेबसाइट रवीट्लिन.com पर विजिट करें और वहां से एक कंशल्टेशन गुप करें अनलाइन ट्रीट्मेंट क धन्यवार यदि आपको वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा क्योंकि आपको इसी तरह के अलग अलग वीडियो और डिजीस रेटेड वीडियो आपको मिलते रहेंगे जिससे आपके अंदर भी कांफिडेंस आएगा कि ऐसी पुरान प्रावलम जो 15-15 साल पुरानी प्रावलम हैं वो भी होमयवथी के इलाज से ठीक हो जाती हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बेल आइकन दबाएए मेरे चैनल को लाइक करिए धन्यवार